ओम शांति।
बाप बार बार बच्चों को समझाते हैं, हम तुमको बहुत मीठा बनाने आए हैं। एक बात याद रखो, कहीं कहते हैं ना कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, वो सामने वाले ने ऐसा किया, पर मीठापन किसका गायब हुआ है, आपका या सामने वाले का? पीछे से कुछ भी कोई करे, ठीक है, मीठापन गायब किसका हुआ है, आपका या सामने वाले का? आपकी चीज फीकी हुई है ना, क्योंकि आप नहीं समझ रहे। लेकिन हम क्या करते हैं, कारण ढूंढ लेते हैं। मान लो कोई सिचुएशन आई, दो व्यक्ति हैं, एक ने ऐसे बोला, दूसरे ने वैसे बोला, फिर दूसरे ने ऐसे बोला, फिर उसने भी ऐसे बोल दिया। माना अब हम कंक्लूजन क्या निकालेंगे कि सीन ही ऐसा था इसलिए हमारे साथ ऐसा हो गया। लेकिन मीठापन खोया किसने, वो अगर हर आत्मा समझ ले तो उसको पता रहेगा कि अरे किसी और पे डाल देने से मुझे क्या मिलेगा, नुकसान तो मेरा हो ही गया है, मीठापन तो चला ही गया ना। हर चीज को, छोटी सी चीज को इतना बड़ा कर देना, लेकिन उसमें ये ना ढूंढ पाना कि मेरा संस्कार क्या होना चाहिए सिचुएशन में, ये ना जज कर पाना। अब आप पाठधारी हो, Drama चल रहा है, एक्टिंग हो रही है, तो सीन तो सारों के सामने ही है। कोई ये कहे मेरे सामने तो ऐसा कोई सीन ही नहीं आता, तो फिर वो समझ की कमी है। सीन तो आते हैं, पर विशेषता तो ये देखनी है कि आप अपनी उस विशेषता को सामने लेकर आते हैं या जो पुराना स्वभाव संस्कार है उसके हिसाब से उस चीजों को डील करते हैं, तब व्यवहार में आते हैं। अब देवताएं कहते हैं कितने मीठे, लेकिन उनका बेस क्या है? ब्राह्मण जीवन। देवताओं के मीठेपन का बेस क्या है? अगर ब्राह्मण पने में वो मीठे नहीं तो देवता पने में भी तो वो लास्ट में जाके ही आएंगे, त्रेता के लास्ट में। तो पूरे के पूरे 21 जन्म तो वो नहीं रहे ना मीठे, लास्ट में ही रहेंगे, लास्ट में ही परम धाम से उतरेंगे। तो जो पूरे ब्राह्मण जीवन में मीठा रहेगा वो कैसा उतरेगा? वो पूरा स्वर्ग देखेगा। अब है तो ये धारणा करने की बात ना कि अपने अंदर आपने इस चीज को धारण कर लिया है कि मुझे तो मीठा ही रहना है। अब मीठे रहने के लिए आपने चीनी कितनी घोलनी है अपने अंदर, वो तो आप देखो।
कि चीनी घोलना मना कि हर बात को आपने समझ से, ज्ञान से कैसे यूज करना है और योग से अपनी ताकत कैसे लेनी है। ऐसे नहीं हर सिचुएशन आपके अनुकूल ही आएगी, प्रतिकूल भी हो सकती है। अब उसमें आपके बुद्धि किस तरह से उस चीज को एक्सेप्ट करती है, किस तरह से जजमेंट देती है, उसके आधार पर आप सेकंड में या तो ऐसे हो जाते हैं, सेकंड में ऐसे हो जाते हैं। तो ज्ञान योग तो टोटल लास्ट तक साथ में चलता रहता है। उसके आधार पर ही आपकी धारणाएं होती हैं, उसके आधार पर ही आप दिखाई पड़ते हो, उसके आधार पर ही आपकी सेवा होती है। तो तीसरा और चौथा सब्जेक्ट तो ज्ञान और योग के साथ ही चलता रहता है। कोई कहे मेरा ज्ञान योग ठीक है, बड़ी धारणा ऊपर नीचे है, पॉसिबल ही नहीं है। तो अगर मीठापन है तो माना कुछ समझ है तभी मीठापन है। अब समझ की कमी होगी तो बार बार खट्टे कड़वे होते रहेंगे, बात बात पे बिगड़ेंगे। Baba तो आते ही सबसे पहले क्या कहता है? मीठे बच्चे। इसका मतलब सिर्फ वो संस्कार इमर्ज करना है, क्योंकि ये परमात्मा महावाक्य है। इसको सिद्ध आपको अपने संस्कारों से, अपने स्वभाव से करके दिखाना है। भगवान ने आपको बहुत बड़े बड़े वरदान दिए हैं, बहुत बड़े बड़े टाइटल दिए हैं, उसको सिद्ध आपको अपने प्रैक्टिकल कर्मों से करना है। तो इसीलिए Baba आके सबसे पहले क्या कहते हैं? Baba कहते मीठे बच्चे। इसलिए आप मीठे हो, नेचुरल मीठे हो, लेकिन अभी प्रैक्टिकल मीठा होना है। नेचुरल मीठे हो पर प्रैक्टिकल मीठा होना है आपको, जिससे हर एक एक ही सर्टिफिकेट दे कि ये मीठे हैं।
ओम शांति।